There is a a yogic
एक योगासन है जिसे साष्टांग कहा जाता है। इस आसन में आप अपने शरीर के आठ बिंदुओं से जमीन को छूते हैं और वहीं रुकते हैं।
you touch eight points of your body to and hold it there.
इस आसन में विशेष रूप से फेफड़े एक खास तरीके से काम करते हैं, इसके कई पहलू हैं, पर हम सिस्टम में ऑक्सीजन का स्तर बढ़ाने की बात कर रहे हैं।
In this lung particularly functions in a certain way, various aspects enhancing oxygen.
इस आसन में पूरा पल्मोनरी सिस्टम अनोखे तरीके से काम करता है।
The entire pulmonary system functions unique way.
ये उन आम आसनों में से एक है जिसे करते हुए आम तौर पर कई गलतियाँ होने लगी हैं।
One of the most common asanas has gotten distorted in many ways,
हर भक्त को इस मुद्रा में जाना चाहिए, पर निर्देश और समझ की कमी के कारण वो बस जमीन पर लेट जाते हैं।
where all every devotee is supposed
यहां शरीर के आठ बिंदुओं को जमीन से छूने या साष्टांग करने का सही तरीका दिखाया जा रहा है।
but due to lack of instruction and understanding, just lying down
वहीं रुककर आपको सामान्य से थोड़ी गहरी सांस लेनी है।
points of your body, holding it that way, breathing slightly deeper than normal.
यहां माथा, छाती, दो हाथ, दो घुटने और पैर के अंगूठे जमीन पर हैं, एड़ियां एक साथ हैं।
Here, forehead, chest, hands, two knees and the big toes are on the floor, heels together.
ऐसे रुकने पर सांस स्वाभाविक रूप से थोड़ी तेज हो जाएगी।
The breath will naturally come in a slightly exaggerated way.
इसी तरह बने रहिए, हो सके तो छह से सात मिनट तक, वरना तीन मिनट से शुरू करें।
Hold it that way six to seven minutes.
छह से सात मिनट ऐसा करने के बाद
After you have done this for six to seven minutes, relax your body so that the entire body touches the floor and get into asana.
अपने शरीर को आराम दें ताकि पूरा शरीर फर्श को छुए और फिर मकर आसन करें।
If you are a male person,
अगर आप पुरुष हैं तो बाएं हाथ के ऊपर दाहिना हाथ रखें।
right left hand.
अगर आप महिला हैं तो बायां हाथ दाहिने के ऊपर रखें, उस पर अपना माथा रखें और अपने शरीर को तीन से चार मिनट तक आराम करने दें।
A woman, left hand on top of the right hand, on top of for four minutes. And then
और फिर अपने दाहिने पैर को ऐसे घुमाएं कि जांघ शरीर के साथ 90 डिग्री का कोण बनाए और घुटने से नीचे का हिस्सा भी आपके पैर के जांघ वाले हिस्से के साथ 90 डिग्री का कोण बनाए और अपना सिर दाईं ओर मोड़ें, आंखें बंद, सामान्य सांस और तीन से चार मिनट तक इस मुद्रा में आराम करें।
such a way that it is, the thigh is at right body below the knee is also to the thigh part of the leg. Turn your head closed, breathing and relax four minutes.
और दूसरी तरफ भी ऐसा ही करें।
The same on the other side.
अपने सिर को बाईं ओर मोड़ें, अपने बाएं पैर को ऐसी मुद्रा में लाएं जैसे आप लगभग कुर्सी पर बैठे हों,
Get your left leg where it's almost like you're chair. That is, your right
यानी आपकी जांघ शरीर के बाकी हिस्सों के साथ 90 डिग्री का कोण बनाएं और घुटने के नीचे पिंडली और टांग का अगला हिस्सा भी जांघ के साथ 90 डिग्री पर हो और आपका सिर आपकी हथेलियों पर और बाईं ओर हो।
knee, the calf muscle is also is looking left, rest upon your
तीन से चार मिनट तक इस मुद्रा में आराम करें।
for three to four minutes.
अब फिर से छह से सात मिनट के लिए साष्टांग करें।
And once again, six to seven you can do a cycle like this three times at a time.
आप एक बार में ऐसे तीन चक्र कर सकते हैं और आप इसे दिन में चार से पाँच बार कर सकते हैं, खासकर क्योंकि आप में से अधिकांश लोग अभी मास्क पहने हुए हैं तो इन्फेक्शन के बिना भी ऑक्सीजन की कमी का खतरा है।
You can do it four to five times because most of you are wearing masks right now, the danger decreased oxygen levels, even without happen because of this.
इसीलिए अगर आप दिन में चार से पाँच बार ऐसा करते हैं तो आपकी ऑक्सीजन का स्तर ज़रूर बढ़ जाएगा।
Four to five times in a day, this regimen, your oxygen levels will definitely be up and follow this with Simha Kriya so that your immune system much better.
और इसके बाद सिम्हा क्रिया करें ताकि आप रोगों से बेहतर लड़ पाएँ।
There is substantial medical evidence today to show that actually works like this.
आज काफ़ी चिकित्सा सबूत हैं जिनसे पता चलता है कि ये वाकई कारगर है।
Many universities their research into this, so don't go on debating this.
कई विश्वविद्यालयों ने इस पर शोध किए हैं, तो इस पर बहस मत कीजिए, बस ये आसन और क्रिया कीजिए।
Put this into action, it is not an absolute preventative.
ये एक पूरा इलाज या बचाव नहीं है, पर हमें समझना होगा कि सेहत भी एक साथ पूरी तरह प्रकट नहीं होती।
We must understand our health is not an absolute either. Our health is a consequence incremental steps.
हमारी सेहत कई कदम जो हम उठाते हैं उसका नतीजा होती है। इस महामारी के समय कृपया ये कदम उठाएँ और जितना हो सके ये पक्का करें कि आप उसका शिकार न बने और न ही इसे फैलाएँ।
Please take at these times and ensure to whatever extent possible, you do not become, nor do you become a spreader. Namaskaram.
नमस्कारम और धन्यवाद।
साष्टांग और मकरासन को खाली पेट की स्थिति में करना चाहिए, यानी नीचे दिए निर्देशों के अनुसार कुछ समय रुककर यह दोनों अभ्यास करें। भरपेट भोजन करने के बाद चार घंटे रुकें। फल या कुछ बिस्किट जैसा नाश्ता करने के बाद ढाई घंटे रुकें। चाय या कॉफी जैसा कुछ पीने के बाद डेढ़ घंटे रुकें। पानी पिया जा सकता है। गर्भवती महिलाओं को साष्टांग या मकरासन नहीं करना चाहिए, हालांकि वे सिंह क्रिया कर सकती हैं।
सिंह क्रिया। सद्गुरु भेंट कर रहे हैं सिंह क्रिया, एक सरल लेकिन शक्तिशाली योगाभ्यास जो हमारी इम्यूनिटी और हमारे फेफड़ों की क्षमता को बढ़ाता है। सद्गुरु सिंह क्रिया के निर्देश देंगे। यह महत्वपूर्ण है कि आप इन निर्देशों को ठीक से ग्रहण करें। कृपया अगले 10 मिनट विशेष तौर पर बस इसी प्रक्रिया के लिए समर्पित करें। कृपया वीडियो देखते समय अभ्यास को करने की कोशिश न करें। पहले पूरे निर्देशों को सुनें और उसके बाद खुद से इस अभ्यास को करें।
तो ये एक सरल सा अभ्यास है। आप में से वो लोग जिन्हें कोई दूसरी शक्तिशाली प्रक्रिया नहीं आती, इससे मदद मिलेगी। एक बात तो यह है कि यह आपके फेफड़ों की क्षमता को बढ़ाएगा। दूसरी बात यह है कि आपकी इम्यूनिटी को बेहतर करेगा। और सबसे बढ़कर, अगर आप इसे आज कर पाते हैं और अगर आप इसे अगले पाँच दिन कर पाते हैं और अचानक एक दिन आप इसे नहीं कर पाते, तो इसका मतलब है कि निश्चित रूप से आपको सांस से संबंधित कोई समस्या हो गई है। शायद वो ये वाला वायरस ना हो, लेकिन वो कुछ और हो सकता है। वो चाहे कुछ भी हो, आपको अपनी जांच करानी चाहिए अगर आप पाते हैं कि आप इसे नहीं कर पा रहे हैं। इसमें यह शामिल है कि आपको अपनी जीभ को पूरी तरह से बाहर स्ट्रेच करना है, अपने मुंह को पूरी तरह से खुला रखते हुए।
और फिर जितनी ताकत के साथ हो सके सांस अंदर लें और बाहर छोड़ें, पेट को झटका दिए बिना, लेकिन ताकत के साथ अंदर लेना है और बाहर छोड़ना है, सांस अंदर भी और बाहर भी 21 बार।
Breathe as without but pushing in and pushing out, inhalation, exhalation,
और जब यह हो जाए, आप अपनी जीभ को ऊपर की ओर घुमा लें।
you
इसे उतना पीछे ले जाएँ जितना आप ले जा सकें।
as you can, you don't
हाथों का इस्तेमाल ना करें, ये हाथों का इस्तेमाल करने के लिए अच्छा समय नहीं है। तो अपनी जीभ को पूरी तरह से घुमा लें, ये खुद से जितनी ज्यादा से ज्यादा पीछे जा सके, इस तरह से।
fully as much as you
और अपना मुंह खुला रखते हुए फिर से उसी तरह सांस लीजिए, सांस अंदर सांस बाहर, जितनी हो सके उतनी ताकत से, लेकिन अपने गले में दबाव पैदा करके आपको इस तरह से आवाज निकालनी होगी।
open. Again, the same way, inhalation, exhalation powerfully as
आवाज आनी ही चाहिए। यह महत्वपूर्ण है कि आप गले में, अपने गले के गड्ढे में दबाव पैदा करें और आवाज निकालें।
your throat and and inhalation,
और सांस अंदर सांस बाहर, पूरी तरह से सांस बाहर, पूरी तरह से सांस अंदर, जितना हो सके उतनी ताकत के साथ, लेकिन पेट को झटका दिए बिना, 21 बार और जीभ को ऊपर घुमाकर।
powerfully as you jerking the one time rolled up. If you have you
पूरी प्रक्रिया के दौरान आपने अपनी आंखें बंद रखी हैं। आप पूरी सांस लीजिए, आप पूरी सांस लीजिए और सांस को रोककर बस यूं ही बैठिए एक मिनट के लिए।
you inhale and sit there
अगर आपकी उम्र ज्यादा है या आपको सांस लेने में दिक्कत है तो कम से कम 30 सेकंड के लिए।
good.
अगर आप एक मिनट के लिए नहीं कर पा रहे हैं तो कम से कम आप 30 सेकंड के लिए वहां रुकिए।
If you're not a minimum when the day
जिस दिन आप इसे न कर पाएं तो आपको समझ लेना चाहिए कि आपकी सांस की प्रणाली में कोई दिक्कत है और आपको चेकअप के लिए जाना चाहिए। अभी वो इसे करके दिखाएंगी, कृपया ध्यान से देखिए।
demonstrate.
तो किया यह जा रहा है कि आप, आपको पालथी लगाकर बैठना होगा। आप जिस भी तरह से बैठ सकें, आपका शरीर जिसकी भी अनुमति दे, और फिर दोनों बाहों का उपयोग करके इसे इस तरह से ऊपर उठाइए कि आपका पंजर डायफ्राम के हिस्से से ऊपर उठ जाता है। इसे पूरी तरह से ऊपर उठाकर अब अपनी जीभ को पूरी तरह से बाहर निकालिए। इस तरह से 21 बार। जब यह हो जाए, इसे भी 21 बार करना है और फिर अपना मुँह बंद कीजिए। अपना मुँह बंद रखकर सांस छोड़िए, गले के गड्ढे में दबाव पैदा करके वहाँ से आवाज़ निकालते हुए। अगर आप चाहें तो आप अपनी आँखें बंद रखकर कुछ देर के लिए बैठ सकते हैं और फिर सामान्य गतिविधि शुरू कर सकते हैं। ये एक सरल सा अभ्यास है जिसे कोई भी कर सकता है। इस बात का ख्याल रखें कि आपका पेट पूरी तरह भरा ना हो, आप थोड़े से भूखे हों। अगर आपका पेट पूरी तरह से खाली ना हो तो कम से कम आपको थोड़े भूखे जैसी स्थिति में होना चाहिए।
तो ये एक सरल अभ्यास है, खासकर आप में से वो लोग जिनका वायरस से सामना होता है, चूँकि या तो आप मेडिकल सेवा में हैं या आप पुलिस हैं या आप किसी और सेवा में हैं जहाँ आपका इन्फेक्टेड लोगों से सामना होता है। कृपया इसे जरूर करें, यह आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा।
अभ्यास के निर्देश आपके लिए ऑनलाइन भी उपलब्ध होंगे। कृपया अभ्यास को ठीक उसी तरह से करें जैसा निर्देशों में बताया गया है। इसमें कोई भी बदलाव न करें, जैसे कि गिनती बढ़ाना। 6 से 70 साल की उम्र का कोई भी व्यक्ति इस अभ्यास को कर सकता है, चाहे उनकी शारीरिक और मेडिकल स्थिति कैसी भी हो। 6 साल से कम उम्र के लोग और 70 साल से अधिक उम्र के लोग भी यह अभ्यास कर सकते हैं, लेकिन उन्हें सांस की प्रक्रिया केवल 12 बार ही करनी चाहिए, 21 बार नहीं। जिन लोगों के मस्तिष्क में किसी प्रकार का ट्यूमर है या मस्तिष्क में रक्त स्राव होता है, वे भी इसका अभ्यास कर सकते हैं, लेकिन उन्हें भी सांस की प्रक्रिया केवल 12 बार ही करनी चाहिए, 21 बार नहीं।
पालथी लगाकर बैठें।
Sit in a cross-legged posture. Place your palms facing downward on your thighs, close to the knees.
अपनी हथेलियाँ घुटनों के पास अपनी जांघों पर इस तरह रखें। दोनों बाहों का उपयोग करके इस तरह धक्का दें कि आपकी पसलियाँ डायफ्राम से ऊपर हो जाएं।
Use both your arms to push your body upward in such a way that your rib cage lifts off the diaphragm region. Close your eyes.
अपनी आंखें बंद करें। अपना मुंह पूरा खोलें और अपनी जीभ को पूरा बाहर निकालें।
Open your mouth wide and extend your tongue out fully. Breathe in and out powerfully, moving the abdomen muscles but without jerking the abdomen.
पूरी ताकत से सांस लें और बाहर छोड़ें। पेट की मांसपेशियों में हलचल हो पर झटके न लगें। सांस पूरी अंदर लें और पूरी तरह से बाहर निकालें और अपने गले के गड्ढे से आवाज निकालें।
With full inhalations and exhalations, making the sound from the pit of your throat. Do this twenty-one times.
ऐसा 21 बार करें।
If you happen to be over seventy years of age, do it a maximum of twelve times only.
अगर आपकी उम्र 70 से ज्यादा है तो इसे ज्यादा से ज्यादा 12 बारी करें।
Roll your tongue upwards, push it as far back as you can towards the uvula.
अपनी जीभ को ऊपर की ओर मोड़ें। इसे उतना पीछे धकेलें जितना आप धकेल सकते हैं। मुंह खुला रखकर पूरी ताकत के साथ सांस लें और सांस छोड़ें।
With an open mouth, breathe the same way, inhalation and exhalation, as powerfully as possible, making the sound from the pit of your throat.
अपने गले के गड्ढे से आवाज निकालें।
Do this twenty-one times.
ऐसा 21 बार करें।
If you happen to be over seventy years of age, do it a maximum of twelve times only.
अगर आपकी उम्र 70 से ज्यादा है तो इसे ज्यादा से ज्यादा 12 बार ही करें।
अपना मुँह बंद करें, पूरी तरह से सांस लें और सांस रोकें।
Close your mouth, inhale fully and hold your breath.
बस एक मिनट या कम से कम तीस सेकंड तक भरी सांस के साथ साँसें रोक कर बैठे रहें।
Simply sit there, holding your breath with the fullness of breath for one minute or a minimum of thirty seconds. Hold your breath as long as it's comfortable for you.
जब तक आरामदायक हो, तब तक साँसें रोक कर रखें। जब सांस छोड़ना ज़रूरी हो, तब मुँह बंद रखते हुए नाक से सांस छोड़ें और गले के गड्ढे से आवाज़ निकालें।
When you feel like exhalation, exhale through the nostrils with your mouth closed, making the sound at the pit of your throat. You can sit there quietly for some time and open your eyes when you feel like it.
आप कुछ समय तक चुपचाप बैठ सकते हैं और अपनी मर्ज़ी से आँखें खोल सकते हैं।